नमस्कार मित्रों, मैं Dr Tanvi Singh अपने चैनल Etranal edusens classes पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम लेकर आए हैं दृष्टि the vision UGC NET JRF SLET assistant professor के जो फर्स्ट पेपर हैं उनके हमने बहुत सारे टॉपिक पढ़ लिए हैं, जिसमें हमने शिक्षण अभिवृद्धि अभिक्षमता का पूरा वीडियो अपलोड कर दिया है, शोध अभिवृद्धि का भी पूरा वीडियो अपलोड है हमारे चैनल पर, संप्रेषण का भी वीडियो अपलोड है, सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी आईसीटी का भी वीडियो अपलोड हो गया है। हम लोग पढ़ रहे थे लोक विकास और पर्यावरण, इसका मैंने part 1 अपने चैनल पर डाल दिया है। आज हम लोक विकास और पर्यावरण का part 2 लेकर आए हैं। चूँकि ये टॉपिक बहुत लंबा है इसलिए इसके कई पार्ट हो सकते हैं, लेकिन अब एग्ज़ाम की डेट भी आ गई है तो जल्दी जल्दी ये जो दोनों टॉपिक है इनको क्लियर करना बहुत ज़रूरी हो गया है। इसके बाद उच्चतर शिक्षा प्रणाली बचेगा। तो सबसे पहले हम कोशिश करते हैं कि लोक विकास और पर्यावरण का जो टॉपिक है इसको जल्दी ही समाप्त कर दिया जाए। तो चलिए part 1 आप देख लीजिएगा वीडियो की प्लेलिस्ट में जाके। तो आज हम लोक विकास और पर्यावरण का part 2 लेकर आए हैं, तो चलिए देखते हैं। तो part 2 को हम जल प्रदूषण से स्टार्ट करने वाले हैं। इसके पहले हमने वायु प्रदूषण और भी बहुत सारी चीज़ों को क्लियर कर दिया था। part 1 को जाके आप देख लीजिएगा। तो आज हम स्टार्ट करते हैं जल प्रदूषण से, तो इसको ध्यान से सुनिएगा। जल जीवों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण तत्व है एवं यह जैव मंडल में पोषक तत्वों के संचरण एवं चक्रण में सहायक है। औद्योगिकरण, नगरीकरण एवं मानव जनसंख्या में तीव्र वृद्धि के कारण जल की मांग में तीव्र वृद्धि हुई है एवं गुणवत्ता में भारी गिरावट आई है। जल के भौतिक, रासायनिक एवं जैविक अभिलक्षणों में प्राकृतिक एवं मानव जनित प्रक्रियाओं द्वारा होने वाला ऐसा अवनयन या ह्रास जिससे कि वह मानव एवं अन्य जैविक समुदायों के लिए अनुपयुक्त हो जाता है, जल प्रदूषण कहलाता है। जल प्रदूषण संकेतक के रूप में उपयोग किए जाने वाले प्राचल यानी पैरामीटर हैं कुल विघटित ठोस पदार्थ, कॉलीफॉर्म काउंट, विघटित ऑक्सीजन।
केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने भारत में फ्लोराइड, जिंक, क्रोमियम, भारी धातुओं, पारा, यूरेनियम, कैडमियम आदि को पेयजल प्रदूषण के लिए उत्तरदायी माना है। जलीय परितंत्र में सुपोषण, जैव आवर्धन आदि प्रक्रिया तेज हो जाती है। पेयजल में कुल द्रवीभूत ठोस टीडीएस पदार्थ के सांद्रण की अधिकतम सीमा 500 mgl मानी गई है। जल प्रदूषण में द्रवीभूत ठोस पदार्थ का सांद्रण इस सीमा से कहीं अधिक हो जाता है। प्रदूषित जल का प्रभाव प्रवाल भित्ति पर भी पड़ता है। इससे प्रवाल विरंजन की घटना में बढ़ोतरी होती है। अब हम देखेंगे जल प्रदूषण के स्रोत। उत्पत्ति के आधार पर जल प्रदूषण के स्रोतों को दो प्रमुख भागों में वर्गीकृत किया जा सकता है। पहला है बिंदु स्रोत प्रदूषण। इसके अंतर्गत ऐसा प्रदूषण आता है जिसमें प्रदूषक जल के निश्चित स्रोत से आते हैं, जैसे नगरपालिका क्षेत्र का सीवेज स्थल एवं फैक्ट्रियों का बहिस्राव स्थल। फिर है अबिंदु स्रोत प्रदूषण। इसके अंतर्गत ऐसे प्रदूषण को शामिल किया जाता है जिसमें प्रदूषकों का बहिस्राव किसी पृथक स्रोत से नहीं होता है। इसमें प्रदूषक एक विस्तृत क्षेत्र से आते हैं। उदाहरण के लिए शहर के वर्षा जल का बहाव, कृषि क्षेत्र का बहाव, धोबी घाट, खुले में शौच, पशुओं के शव इत्यादि। बिंदु स्रोत प्रदूषण को उपयुक्त तकनीकी का उपयोग कर नियंत्रित किया जा सकता है, किंतु अबिंदु स्रोत प्रदूषण को नियंत्रित करना कठिन है। जल प्रदूषण के कारण घरेलू एवं औद्योगिक अपशिष्टों का जल स्रोतों में मिलना, कृषि में प्रयुक्त उर्वरक एवं खरपतवार युक्त जल का नदी में मिलना, तेल अधिप्लाव, रेडियो सक्रिय तत्वों से युक्त रसायन का जलीय तंत्र तक पहुंचना, विद्युत ऊर्जा केंद्र से निकले उच्च तापयुक्त जल का जल स्रोत में निकास, नहाने व कपड़े धोने के लिए नदी जल का प्रयोग। जल प्रदूषण के प्रभाव। प्रदूषित जल में उपस्थित वायरस, जीवाणुओं, परजीवियों एवं कृमियों के कारण संक्रमण जन्य रोगों जैसे पीलिया, हैजा, टाइफाइड, अतिसार, हेपेटाइटिस, किडनी खराब होने आदि का खतरा रहता है। संक्रमित जल पीने, नहाने, खाना बनाने आदि के लिए अनुपयुक्त होता है। पेयजल में फ्लोराइड की अधिकता से फ्लोरोसिस रोग होता है, जिसमें अस्थियां व दांत कमजोर हो जाते हैं। पेयजल में क्रोमियम की मात्रा उचित से अधिक होने पर यकृत तथा गुर्दा संबद्ध रोग होते हैं। भारी धातुओं से युक्त जल के प्रयोग से गंभीर स्वास्थ्य समस्याएं हो सकती हैं। पारा युक्त जल से प्रभावित मछलियों के सेवन से 1956 में जापान में मिनीमाता मिनीमाटा महामारी से अनेक लोगों की मौत हो गई थी।
अपशिष्ट जल में उपस्थित पारा मिश्रण सूक्ष्म जैविक क्रियाओं द्वारा अत्यधिक विषैले पदार्थ मिथाइल पारा में बदल जाता है, जिससे अंगों, होठ, जीभ आदि में संवेदन शून्यता, बहरापन, आंखों का धुंधलापन एवं मानसिक असंतुलन हो जाता है। कैडमियम प्रदूषण से इटाई इटाई रोग हो जाता है, जिससे अस्थियों एवं जोड़ों में तीव्र दर्द होता है तथा यकृत एवं फेफड़े का कैंसर हो जाता है। सीसा युक्त जल से एनीमिया, सिरदर्द, मांसपेशियों की कमजोरी एवं मसूड़ों में नीलापन आदि प्रभाव दिखाई देते हैं। एस्बेस्टस के रेशों से युक्त जल द्वारा एस्बेस्टोसिस फेफड़े के कैंसर का एक रूप रोग हो जाता है। अब जल प्रदूषण नियंत्रण के उपाय देख लेते हैं। जल प्रदूषण को निम्नलिखित उपायों द्वारा प्रभावशाली तरीके से नियंत्रित किया जा सकता है। घरेलू सीवेज। घरेलू सीवेज में 99.9 परसेंट जल एवं 0.1 परसेंट प्रदूषक होते हैं। शहरी क्षेत्रों के घरेलू सीवेज के 90 प्रतिशत से अधिक प्रदूषकों को केंद्रीकृत सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट द्वारा हटाया जा सकता है। औद्योगिक अपशिष्ट जल। कुछ उद्योगों द्वारा सामान्य विषाक्त प्रदूषकों का उत्सर्जन किया जाता है, जिनका निपटान नगर पालिका द्वारा किया जा सकता है, किंतु कुछ प्रदूषकों जैसे तेल, ग्रीस, भारी धातुओं आदि का निपटान विशेष निपटान संयंत्रों द्वारा किया जाना चाहिए। औद्योगिक प्रतिष्ठानों के लिए यह अनिवार्य किया जाना चाहिए कि वे कारखानों से निकले अपशिष्टों को बिना शोधित किए नदियों, झीलों एवं तालाबों में तालाबों में विसर्जित न करें। कृषि अपशिष्ट जल। मानवोत्पत्ति संबद्ध गतिविधियों में केवल कृषि ही दो तिहाई से अधिक वैश्विक जल उपयोग हेतु उत्तरदायी है। कृषि क्षेत्र में अनेक अपरदन नियंत्रण प्रणालियों द्वारा जल के प्रवाह को कम किया जा सकता है। किसान उर्वरकों एवं कीटनाशकों का आवश्यकता से अधिक उपयोग न कर तथा जैव उर्वरकों एवं जैव कीटनाशकों का प्रयोग कर जल की गुणवत्ता को बनाए रख सकते हैं। कीटनाशक का प्रयोग कैंसर का कारक भी है। आम जनता को जागरूक किया जाना चाहिए एवं जल प्रदूषण एवं उससे उत्पन्न कुप्रभाव से अवगत कराना चाहिए। भूमिगत जल प्रदूषण। औद्योगिक, नगरीय एवं कृषि अपशिष्टों से युक्त जल के रीस कर भूमिगत जल से मिल जाने से भूमिगत जल संक्रमित हो जाता है।
स्वच्छ पानी की कुल मात्रा में भूमिगत जल लगभग 30 प्रतिशत है। भूमिगत जल 1.5 बिलियन लोगों के लिए जल का प्राथमिक स्रोत है। भूमिगत जल में कमी मानव के लिए कृषि समेत अन्य गतिविधियों के लिए विकट समस्या पैदा करती है। भूमिगत जल प्रदूषण का प्रभाव। पेयजल में नाइट्रेट की अधिक मात्रा से यह नवजात शिशुओं के हीमोग्लोबिन के साथ मिलकर मीथेमोग्लोबिन बनाता है, जो ऑक्सीजन परिवहन में बाधा उत्पन्न करता है। इससे नवजात शिशुओं की मृत्यु हो जाती है। इस रोग को मीथेमोग्लोबिनेमिया या ब्लू बेबी सिंड्रोम कहा जाता है। भारत एवं बांग्लादेश के कुछ हिस्सों में भूजल में आर्सेनिक प्राकृतिक स्रोत के कारण विद्यमान है। आर्सेनिक युक्त जल के प्रयोग से ब्लैक फुट नामक चर्म रोग हो जाता है। इसके अलावा आर्सेनिक से डायरिया, हाइपरकीरेटोसिस, पेरिफेरल न्यूरिटिस तथा फेफड़े एवं त्वचा का कैंसर हो जाता है। ये सब बीमारी भी पूछता है, तो यहीं पे इसको याद कर लीजिए। सरकार को जल प्रदूषण के नियंत्रण के लिए प्रभावी कानून बनाना चाहिए। यद्यपि सरकार ने जल संरक्षण एवं प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम 1974 लागू किया है, लेकिन इसे और अधिक प्रभावी बनाने की आवश्यकता है। जल प्रदूषण पर नियंत्रण के लिए सरकारी प्रयास। जल निकायों का संरक्षण। भारत की अधिकतर नदियां तथा झीलें प्रदूषण की शिकार हैं तथा इनका जल पीने योग्य नहीं रह गया है। यहाँ की नदियां एवं तालाब के जल प्रदूषण का सबसे बड़ा स्रोत असंसाधित मल जल प्रवाह है। पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के अधीन कार्यरत राष्ट्रीय नदी संरक्षण निदेशालय का कार्य केंद्र प्रायोजित स्कीमों, राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना एवं जलीय पारिस्थितिकी तंत्र संरक्षण हेतु राष्ट्रीय योजना के तहत नदियों, झीलों एवं नम भूमियों के संरक्षण के लिए राज्य सरकारों को वित्तीय सहायता प्रदान करना है। गंगा कार्य योजना, गंगा एक्शन प्लान, देश की प्रमुख नदियों में से एक तथा स्वयं का निर्मलीकरण गंगा में पाए जाने वाले वायरस जैसे बैक्टीरियोफेज वगैरह जीवाणुओं को खा जाते हैं। करने वाली गंगा आज लगभग अपने अफवाह के आधे भाग में प्रदूषित हो गई है। वर्तमान में लगभग पचास हजार से अधिक आबादी वाले सौ से अधिक शहरों का असंसाधित मल अपशिष्ट गंगा में अपवाहित किया जाता है तथा हजारों की संख्या में लाशों व जले हुए अवशेषों को इसमें प्रवाहित किया जाता है। गंगा बेसिन में भारत की लगभग 40 प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा केंद्रीय गंगा प्राधिकरण का गठन कर उन्नीस में गंगा एक्शन प्लान की शुरुआत की गई। राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना उन्नीस सौ पंचानवे में केंद्रीय गंगा प्राधिकरण का नाम बदलकर राष्ट्रीय नदी संरक्षण प्राधिकरण कर दिया गया था। गंगा कार्य योजना का विलय एनआरसीपी के साथ कर दिया गया। नोट, जल शक्ति मंत्रालय का सृजन दो मंत्रालयों, जल संसाधन, नदी विकास एवं गंगा संरक्षण मंत्रालय तथा पेयजल एवं स्वच्छता मंत्रालय का विलय करके किया गया है। नमामि गंगे कार्यक्रम केंद्र सरकार द्वारा जून 2014 में नमामि गंगे नामक फ्लैगशिप कार्यक्रम के लिए रुपए बीस हजार करोड़ आवंटित किए गए। इस कार्यक्रम का उद्देश्य गंगा नदी का संरक्षण, जीर्णोद्धार एवं प्रदूषण को खत्म करना है। नमामि गंगे कार्यक्रम के निम्नलिखित मुख्य स्तंभ हैं: sewerage treatment, river front development, वनीकरण, जैव विविधता का विकास, जन जागरूकता, गंगा ग्राम योजना, नदी सतह की सफाई, औद्योगिक प्रवाह निगरानी। अब जल प्रदूषण खत्म हो गया। पिछली वीडियो में मैंने वायु प्रदूषण को बताया था। अब हम देखेंगे ध्वनि प्रदूषण। किसी वस्तु से उत्पन्न होने वाली सामान्य आवाज को ध्वनि कहा जाता है। जब ध्वनि की तीव्रता अधिक हो तथा सुनने वालों के लिए रुचिकर न हो तो उसे शोर कहा जाता है। उच्च तीव्रता वाली ध्वनि अर्थात अवांछित शोर के कारण मानव वर्ग में उत्पन्न अशांति एवं बेचैनी की दशा को ध्वनि प्रदूषण कहते हैं। जैसे उद्योगों का शोर, पत्थरों को काटना, तेज चिल्लाना, वाहनों का शोर आदि। ध्वनि की तीव्रता को मापने के लिए डेसिबल डीबी इकाई निर्धारित की गई है। डेसिबल मापक शून्य से प्रारंभ होता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने शहरों में ध्वनि की उच्चता का स्तर दिन में 45 डीबी तथा रात्रि में 35 डीबी निर्धारित किया है। ध्वनि प्रदूषण का प्रभाव, सुनने की क्षमता में कमी। 70 डीबी से कम आवाज स्तर मनुष्य के लिए बहुत हानिकारक नहीं है, परंतु 85 डीबी से अधिक आवाज को यदि 8 घंटे तक सुना जाए तो श्रवण क्षमता में कमी हो जाती है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार 100 डीबी की आवाज जैक हैमर व स्नो मोबाइल मनुष्य के लिए ज़्यादा समय तक सुनना नुकसानदायक होता है। फिर कार्य क्षमता में कमी हो जाती है। ध्वनि प्रदूषण के कारण मनुष्य की कार्य क्षमता में कमी हो जाती है। एकाग्रता में कमी, तीव्र ध्वनि के कारण एकाग्रता में कमी आती है, जिससे व्यक्ति ठीक ढंग से कार्य नहीं कर पाता। कई रोगों का होना, ध्वनि प्रदूषण से व्यक्ति पाचन एवं हृदय संबंधी रोग, मानसिक बीमारी, गर्भपात एवं असामान्य व्यवहार से ग्रसित हो जाता है। ध्वनि प्रदूषण नियंत्रण के उपाय।
स्रोत पर नियंत्रण, संचार मार्ग पर नियंत्रण। तो स्रोत पर नियंत्रण कैसे होगा? ऑटोमोबाइल का उचित रखरखाव, मशीन का रखरखाव, घरेलू सेक्टर से ध्वनि स्तर में कमी करके धीरे बात करना, स्नेहक का प्रयोग, शोर अवरोधक पदार्थ का प्रयोग। फिर है संचार मार्ग पर नियंत्रण करके अवरोधक का प्रयोग, पौधे लगाकर पैनलों और बाड़ों का प्रयोग, छोटी सड़क पर बड़े वाहनों का प्रवेश निषेध, पब्लिक पब्लिक ट्रांसपोर्ट का अधिक प्रयोग। फिर रिसीवर पर नियंत्रण करके ग्रीन मफलर हेलमेट का प्रयोग, ट्रैफिक इंस्पेक्टर के कानों में ध्वनि अवरोधक यंत्रों का प्रयोग, शांत क्षेत्र से दूर बस स्टैंड, रेलवे स्टेशनों का निर्माण। और अन्य उपाय क्या क्या कर सकते हैं? सड़कों के किनारे अस्पताल, शिक्षा संस्थान में अधिकाधिक पेड़ लगाना, ध्वनि प्रदूषण करने वालों पर कार्यवाही, लाउडस्पीकर, हॉर्न आदि के गलत प्रयोग पर रोक, नगर नियोजन का उचित प्रबंधन, ध्वनि अवशोषक, इंसुलेशन एवं वाइब्रेशन डोपिंग डंपिंग, समुद्री ध्वनि प्रदूषण पर नियंत्रण, जागरूकता व शिक्षा। अब अगला हम देखेंगे रेडियो सक्रिय प्रदूषण। कुछ तत्वों के नाभिकीय विखंडन के कारण अल्फा, बीटा तथा गामा किरणों का निष्कासन होता है। यही प्रक्रिया रेडियो सक्रियता कहलाती है। रेडियम, थोरियम, यूरेनियम जैसे कुछ तत्व हैं जो इस प्रकार का गुण प्रदर्शित करते हैं। ये किरण जैविक कोशिकाओं को नुकसान पहुंचाती है। रेडियो एक्टिव प्रदूषण के स्रोत, एक होता है प्राकृतिक और एक होता है मानव निर्मित। तो प्राकृतिक देख लेते हैं, सोलर, कॉस्मिक, लौकिक। लौकिक जो है वो बाहरी है और आंतरिक है। बाहरी में है चट्टान, मिट्टी और आंतरिक में है मिट्टी, बिल्डिंग का सामान, प्राकृतिक गैस, बाह्य गैस। और मानव निर्मित है नैदानिक चिकित्सा परीक्षण, नाभिकीय परीक्षण, नाभिकीय रिएक्टर, टेलीविजन, नाभिकीय हथियार, यूरेनियम खनन। तो ये हैं इसके स्रोत। अब थोड़ा सा नाभिकीय दुर्घटनाओं के बारे में देखते हैं। विश्व में सौ से अधिक नाभिकीय दुर्घटनाएं घटित हो चुकी हैं। उनमें से पचास से अधिक तो अमेरिका में घटित हुई। नाभिकीय पावर उद्योग के इतिहास में मिडिल टाउन यूएसए के थ्री माइल आइलैंड में उन्नीस में चेरनोबिल नाभिकीय संयंत्र सोवियत संघ में 1986 में तथा जापान के फुकुशिमा में घटी 2011 की दुर्घटनाएँ महाविनाशक थीं। नाभिकीय वैज्ञानिकों का मानना है, यदि रिएक्टर के डिज़ाइन में सुधार किया जाए और अच्छा प्रचालक प्रशिक्षण दिया जाए तो इस प्रकार की घटनाओं से बचा जा सकता है। रेडियो एक्टिव प्रदूषण के प्रभाव। विकिरण अन्य प्रदूषणों की अपेक्षा जीवों पर अधिक खतरनाक प्रभाव डालता है, क्योंकि इनके प्रभाव कई पीढ़ियों तक चलते रहते हैं। कायिक प्रभाव। विकिरण जीवों के ऊतकों एवं अंगों को क्षति पहुंचाकर उनकी कार्यप्रणाली में बाधा उत्पन्न करते हैं। उच्च तीव्रता के विकिरणी प्रभाव में आने से एनीमिया, रक्तस्राव आदि के कारण प्राणियों की मृत्यु भी हो जाती है। आनुवांशिक प्रभाव। विकिरण के प्रभाव से जीवों के आनुवांशिक गुणों पर भी व्यापक प्रभाव पड़ता है। उद्योग, अनुसंधान एवं औषधि में रेडियो एक्टिव न्यूक्लाइड का प्रयोग करने वाले लोग अन्य लोगों की अपेक्षा अधिक प्रभावित होते हैं। ड्रोसेफिया पर किया गया अध्ययन दर्शाता है कि विकिरणों के प्रभाव से उत्परिवर्तन दर उच्च हो जाती है। उच्च वर्गीय प्राणी जैसे मानव, निम्न वर्गीय प्राणियों जैसे कीट की अपेक्षा इन विकिरणों से अधिक प्रभावित होते हैं। विकिरणों के कारण जंतुओं के बाल उड़ना, खाल में जलन, गांठ पड़ना, त्वचा का रंग उड़ना आदि प्रभाव दिखाई देते हैं। ज़्यादा विकिरण कोशिकाओं को नुकसान पहुंचाता है तथा मृत्यु का कारण बन सकता है। विकिरण के कारण जंतुओं में उत्परिवर्तन होता है। विकिरण का प्रभाव जलीय परितंत्र, मृदा आदि पर पड़ता है। इससे बहुत से नकारात्मक प्रभाव पड़ते हैं। रेडियो एक्टिव प्रदूषण नियंत्रण के उपाय। परमाणु बम के भूमिगत वायुमंडल अथवा जलमंडल में परीक्षण पर रोक लगाई जाए। मानव उपयोग वाले यंत्रों को रेडियोधर्मिता से मुक्त करना होगा। नाभिकीय तत्वों के परिवहन में सावधानी, परमाणु अस्त्रों पर रोक एवं निशस्त्रीकरण की प्रक्रिया, चिकित्सीय व अनुसंधान सामान रेडियो एक्टिव युक्त का वैज्ञानिक तरीके से निपटान। अब हम देखेंगे ताप प्रदूषण, थर्मल पॉल्यूशन। ताप प्रदूषण तब होता है जब किसी जल निकाय अथवा वायुमंडल की वायु का तापमान बढ़ या घट जाता है। वायु तापमान की अपेक्षा जल का तापमान सामान्यतः अधिक स्थिर होता है, अतः तापमान में तीव्र और एकाएक परिवर्तन के प्रति जलीय जीवों में अनुकूलन नहीं पाया जाता।
तापमान में मात्र एक डिग्री सेंटीग्रेड की कमी या वृद्धि जलीय जीवों के लिए घातक हो जाती है। ताप प्रदूषण के प्रमुख स्रोत। ताप प्रदूषण तब होता है जब अपशिष्ट ऊष्मा को जल निकाय के भीतर छोड़ दिया जाता है। वनाग्नि व ज्वालामुखी जैसी प्राकृतिक घटनाएं भी ताप प्रदूषण के लिए जिम्मेदार हैं। ताप प्रदूषण के निम्नलिखित स्रोत हैं: परमाणु ऊर्जा संयंत्र, कोयला दहन बिजली संयंत्र, औद्योगिक कचरा व अपवाह, तटीय इलाकों में वनोन्मूलन, मृदा अपरदन। ताप प्रदूषण के मानवीय कारणों में वनोन्मूलन, वाष्प जनरेटरों से गर्म जल को बाहर छोड़ा जाना, साथ ही धातु प्रगालक संसाधन मिले, पेट्रोलियम शोध कारखाने, पेपर मिलें, रसायन संयंत्रों आदि के शीतलन हेतु जल का प्रयोग किया जाना है। ताप प्रदूषण के प्रभाव। प्रत्येक प्रजाति एक अनुकूलतम तापमान परास में ही जीवित रह सकती है। कुछ जीवों के लिए जैसे ही कुछ मछलियों के लिए यह तापमान परास बहुत कम होता है। उदाहरणतः झीलों की मछलियां उस स्थान से दूर हट जाती हैं जहां का तापमान सामान्य से 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड से भी अधिक हो जाता है, लेकिन नदियों की मछलियां 3 डिग्री सेंटीग्रेड की तापमान वृद्धि सहन कर सकती हैं। तापमान परिवर्तन से जलीय निकाय के भीतर अन्य जीव स्वरूपों के लिए भी दशाएं बदल जाती हैं, जिनके कारण इन जल निकायों के समस्त बायोम में परिवर्तन आ जाता है। ताप प्रदूषण सुपोषण क्रिया को बढ़ावा देता है। ताप प्रदूषण नियंत्रण के उपाय। नाभिकीय संयंत्रों पर नियंत्रण, पौधारोपण करना तटीय क्षेत्रों में, मृदा अपरदन को रोकना, इसमें जल को पर्याप्त और सौर प्रकाश व ऑक्सीजन की प्राप्ति होगी। कूलिंग टावर, ये वेस्ट ऊर्जा को वायुमंडल में वाष्प के माध्यम से छोड़ते हैं। सह उत्पादन, इस प्रक्रिया में औद्योगिक जल अपवाह को ठंडा करके घरेलू उपयोग में लाया जाता है। कूलिंग तालाब, कृत्रिम झील का निर्माण। पर्यावरणीय प्रदूषण से संबंधित कानून। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर, इस सबका सन पूछता है तो यहीं पे याद कर लीजिए। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर, जल प्रदूषण रोकथाम एवं नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर, वन संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ अस्सी, वायु प्रदूषण रोकथाम एवं नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ इक्यासी, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ अट्ठासी, इसके तहत भारत में तैंतीस प्रतिशत वन क्षेत्र प्राप्ति का लक्ष्य रखा गया। ध्वनि प्रदूषण नियमन व नियंत्रण नियम दो हज़ार, पर्यावरण के अधिकारों की सुरक्षा तथा पर्यावरण संबंधी कानूनों के प्रभावी कार्यान्वयन कार्यान्वयन के लिए अक्टूबर दो हज़ार दस में राष्ट्रीय हरित अधिकरण एन जी टी की स्थापना की गई।
अब देखेंगे ई अपशिष्ट। ई अपशिष्ट का निर्माण इलेक्ट्रिकल एवं इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के अनुपयुक्त एवं बेकार हो जाने से होता है। इसमें अनेक खतरनाक रसायन एवं भारी धातुओं जैसे सीसा, कैडमियम, बेरिलियम पाए जाते हैं, जो मानव स्वास्थ्य के लिए खतरनाक हैं। प्लास्टिक प्रदूषण से संबंधित तथ्य। दुनिया भर में प्रति मिनट एक मिलियन प्लास्टिक की पीने की बोतलों को खरीदा जाता है और प्रतिवर्ष 500 बिलियन एक बार उपयोग में आने वाले प्लास्टिक बैग का प्रयोग किया जाता है। प्लास्टिक का विश्व उत्पादन में आठ प्रतिशत योगदान है। प्लास्टिक में मौजूद विषैले रसायन मस्तिष्क समस्या, कैंसर, जन्मजात विकृति, आनुवंशिक परिवर्तन, थायराइड समस्या, पाचन तंत्र से संबंधित बीमारियां उत्पन्न कर सकते हैं। प्लास्टिक में अंतःस्रावी समस्या पैदा करने वाले रसायन मौजूद होते हैं जो मोटापा व डायबिटीज का कारण बनते हैं। प्लास्टिक में मौजूद पैथालेट्स एवं बिस बिस्फेनॉल ए मानव में कैंसर उत्पन्न करता है। बीपीए महिलाओं के हृदय को प्रभावित कर सकता है तथा चूहे के डीएनए को खराब कर सकता है। प्लास्टिक दहन से डायोक्सिजन्स प्लास्टिक दहन से डायोक्सिन्स विसर्जित उत्सर्जित होते हैं। अब हम देखेंगे मृदा प्रदूषण। मृदा की गुणवत्ता और उसकी उर्वरा शक्ति को प्रतिकूल रूप से प्रभावित करने वाले किसी भी पदार्थ का भूमि में मिलना मृदा प्रदूषण कहलाता है। प्रायः जल भी भूमि को प्रदूषित करने वाला एक प्रदूषक है। प्लास्टिक, कपड़ा, ग्लास, धातु और जैव पदार्थ, सीवेज अपशिष्ट, औद्योगिक मलबा आदि मृदा प्रदूषण में वृद्धि करते हैं। प्राकृतिक कारणों से भी मृदा की गुणवत्ता आदि में परिवर्तन होता है। मृदा प्रदूषण के स्रोत मृदा प्रदूषण के स्रोत हैं रसायनों का प्रयोग, भूमि उपयोग में व्यापक परिवर्तन, मृदा अपरदन, उर्वरकों का प्रयोग, औद्योगिक व नगरीय प्रदूषित अपशिष्ट, सिंचाई, हानिकारक सूक्ष्मजीव डंपिंग आदि। रसायनों का प्रयोग, रासायनिक उर्वरक कीटनाशी कृषि के आवश्यक अंग है। रासायनिक उर्वरक फसलों के लिए आवश्यक पोषक तत्व प्रदान करते हैं, परंतु इसके अत्यधिक प्रयोग के कारण मृदा के रासायनिक एवं भौतिक गुणों में भारी परिवर्तन आता है। जैवनाशी रसायन, कीटनाशी, रोगनाशी आदि बैक्टीरिया सहित सूक्ष्म जीवों को भी नष्ट कर देते हैं। मृदा अपरदन, मृदा कणों का बाहरी कारकों जैसे वायु, जल या गुरुत्वीय खिंचाव द्वारा पृथक होकर बह जाना मृदा अपरदन कहलाता है। मृदा अपरदन से कृषि क्षेत्र में कमी, बाढ़ आना, मिट्टी की गुणवत्ता में कमी आदि प्रभाव होते हैं।
लवणीय जल, मृदा में उच्च लवण युक्त जल के प्रयोग से मृदा प्रदूषण होता है। जल में उपस्थित लवण मृदा की ऊपरी परत पर जम जाता है। अम्लता की अधिक मात्रा का सांद्रण फसलों के लिए हानिकारक होता है। नगरीय अपशिष्ट, घरेलू एवं व्यावसायिक वाणिज्यिक अपशिष्ट को नगरीय अपशिष्ट माना जाता है। इसमें कूड़ा करकट, धातु, कांच, प्लास्टिक, खाद्य पदार्थ, फाइबर, बोतल आदि अपशिष्ट होता है। वर्षा के पानी से मृदा प्रदूषण में और वृद्धि हो जाती है। अब हम देखेंगे औद्योगिक अपशिष्ट। कारखानों से निकलने वाली क्लोरीन तथा नाइट्रोजन गैसें जल में मिलकर मिट्टी को प्रदूषित करती हैं तथा उनके रासायनिक संगठन में परिवर्तन कर देती हैं। कारखाने, चूने के भट्ठों, कोयलों की खान, अभ्रक की खान आदि औद्योगिक कारकों से मृदा की गुणवत्ता प्रभावित होती है। तांबा गलाने वाले कारखानों के पास किसी भी प्रकार की वनस्पति नहीं उग सकती। हाइड्रोजन पावर प्लांट्स भी मृदा प्रदूषण के स्रोत हैं। भूमिगत अपशिष्ट, कृषि रसायनों के कारण मृदा की निचली परत प्रदूषित हो जाती है, जिसका प्रभाव छोटे जीव, मेढक, चूहे, मिलीपेड्स पर भी पड़ता है। भूमिगत अपशिष्ट से मृदा की गुणवत्ता लंबे समय तक खराब रहती है। रेडियो एक्टिव अपशिष्ट, रेडियो एक्टिव पदार्थों का संग्रहण एवं निष्कासन मृदा प्रदूषण का मुख्य कारण बनता है। ये मृदा की ऊपरी सतह का पर संग्रहित हो जाते हैं तथा वाई गामा किरण का उत्सर्जन करते हैं, रहते हैं। इस प्रकार की मिट्टी का उपयोग किसी भी रूप में हानिकारक होता है। अब हम देखेंगे अम्ल वर्षा, एसिड रेन। अम्ल वर्षा मुख्यतः वायु प्रदूषण के कारण होती है। अम्ल वर्षा के कारण मिट्टी में अम्ल की अधिकता हो जाती है तथा पीएच कम हो जाता है। मिट्टी में अम्ल की अधिक मात्रा का सांद्रण फसलों के लिए हानिकारक होता है। नॉर्वे, स्वीडन, कनाडा आदि क्षेत्रों में अम्लता में वृद्धि के कारण वनों को अत्यधिक क्षति हुई है। खनन से अपशिष्ट, खनन से मृदा की ऊपरी परत को नुकसान पहुंचाता है। खनन से उत्पन्न वेस्ट को मृदा में छोड़ दिया जाता है। वर्षा जल के साथ अपशिष्ट बहुत से क्षेत्र की मृदा को प्रभावित करता है। विषैले पदार्थों का लीकेज, बहुत से विषैले पदार्थों के परिवहन में बहुत बार लीकेज, रिसाव के कारण हानिकारक रसायन मृदा में फैल जाता है, जो मृदा को प्रदूषित करता है। ठोस अपशिष्ट की डंपिंग एवं तेल अधिप्लाव, ठोस अवशिष्ट से विषैले पदार्थ निकलते हैं जो मृदा की गुणवत्ता को प्रभावित करते हैं। तेल अधिप्लाव से मृदा के ऊपर एक परत का निर्माण हो जाता है, जिससे उसकी उर्वरकता समाप्त हो जाती है। कभी-कभी इस तेल अधिप्लाव से आग लग जाती है, जो वनस्पति व वनों का विनाश कर देती है। अन्य स्रोत, वनोन्मूलन, कृषि तकनीकी व अकुशल सिंचाई, लैंडफिल, अतिचारण, शिफ्टिंग कल्टीवेशन, सूक्ष्म जीव व बैक्टीरिया आदि भी मृदा प्रदूषण के प्रमुख स्रोत हैं। प्राकृतिक कारणों में कृषि की मात्रा व तीव्रता, तापमान व हवा, शैलिकीय कारक, मृदा की विशेषता आदि प्रमुख है। मृदा प्रदूषण के प्रभाव। मृदा प्रदूषण के कारण जल प्रदूषित हो जाता है, जिससे बहुत सी बीमारियाँ होती हैं। लेड व आर्सेनिक की अधिक मात्रा से बच्चों का मानसिक विकास व शारीरिक विकास प्रभावित होता है। मल विसर्जन से भी विभिन्न रोग होते हैं, जैसे एंथ्रेक्स, पशुओं में होने वाला हुकवर्म, टिटनेस, आंत्रज्वर, दस्त व पेचिश, सूजन आदि। इन सभी रोगों के लिए मृदा प्रदूषण प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से जिम्मेदार है। मृदा प्रदूषण से वनस्पति ह्रास व वनों में कमी होती है। इससे वैश्विक तापन के प्रभाव में भी वृद्धि होती है। मृदा अपरदन की समस्या, बाढ़, सूखा आदि अन्य बहुत से प्रभाव मृदा प्रदूषण के कारण दृष्टिगोचर होते हैं। मृदा के माध्यम से प्रदूषक खाद्य श्रृंखला में पहुँच जाते हैं। मृदा प्रदूषण नियंत्रण के उपाय: उर्वरक, खरपतवार व कीटनाशी का सीमित प्रयोग करना चाहिए। इसकी अपेक्षा जैविक खाद का प्रयोग करना चाहिए। अपशिष्ट का उचित ढंग से निपटान करना चाहिए। डीडीटी व अन्य हानिकारक रसायनों पर रोक लगा देनी चाहिए। राइजोबियम जैसे जैव उर्वरक का प्रयोग हो, जिससे मृदा की उर्वरा शक्ति में वृद्धि हो सके। जैव उपचार तकनीकी का प्रयोग, औद्योगिक कचरे का उचित निपटान, इसके लिए वेस्ट प्रबंधन तकनीकी व पुनर्चक्रण प्रक्रिया का प्रयोग करना चाहिए। जल निकास की उचित व्यवस्था व उसका रखरखाव, वृक्षारोपण व पशु खाद्य का प्रयोग, मृदा अपरदन को रोकने वाली तकनीकी का प्रयोग। अब हम देखेंगे पर्यावरण संरक्षण। यदि हम पर्यावरण के कार्यों और पर्यावरण पर पड़ने वाले मानवीय विकल्पों के प्रभावों को भली भांति समझ लें, तब पर्यावरण को संरक्षित रखा जा सकता है। इसके लिए हमें प्रकृति के निकट होने की आवश्यकता है। आज पुरुषों को अनिवार्यतावादी दृष्टिकोण से सीख लेनी चाहिए, जिसके अनुसार महिलाएँ उनकी अपेक्षा प्रकृति के अधिक निकट हैं। पर्यावरण संरक्षण की दृष्टि से 1972 का वर्ष भारत के लिए विशेष महत्व रखता है, जिसका कारण वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 था। साथ ही 1972 से ही विश्व के विभिन्न देशों में पर्यावरण संबंधी समस्याओं पर चर्चा हेतु कई सम्मेलनों का आयोजन शुरू हुआ, जिसमें सर्वप्रमुख यूएन द्वारा 1972 में स्टॉकहोम में मानव पर्यावरण का पर संयुक्त राष्ट्र कॉन्फ्रेंस है। पर्यावरणीय प्रभाव आकलन।
<coughs> पर्यावरणीय प्रभाव आकलन किसी प्रस्तावित परियोजना के पर्यावरण पर पड़ने वाले संभावित प्रभावों के अध्ययन के रूप में जाना जाता है। यह परियोजना के कार्यान्वयन हेतु ऐसे विकल्प चुनने में मदद करता है जो पर्यावरणीय एवं आर्थिक मूल्य के दृष्टिकोण से सर्वश्रेष्ठ हो। इस संकल्पना का विकास 1969 में संयुक्त राज्य अमेरिका में हुआ। भारत में पर्यावरणीय प्रभाव आकलन से संबंधित तथ्य। भारत में पर्यावरणीय प्रभाव आकलन का प्रारंभ उन्नीस सौ छिहत्तर सतहत्तर में हुआ, जब योजना आयोग ने विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग को नदी घाटी परियोजनाओं का परिरक्षण, परीक्षण पर्यावरणीय दृष्टिकोण से करने को कहा। वर्तमान में ईआईए को पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत 50 करोड़ एवं उससे अधिक निवेश वाली विकास परियोजनाओं की 29 श्रेणियों के लिए अनिवार्य बना दिया है। अब हम देखेंगे जैव विविधता। उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो में आयोजित पृथ्वी सम्मेलन में जैव विविधता की मानक परिभाषा अपनाई गई। इस परिभाषा के अनुसार जैव विविधता समस्त स्रोतों यथा अंतरक्षेत्रीय, स्थलीय, सागरीय एवं अन्य जलीय पारिस्थितिकी तंत्रों के जीवों के मध्य अंतर और साथ ही उन सभी पारिस्थितिकी समूहों जिनका ये भाग है में पाई जाने वाली विविधताएं हैं। इनमें एक प्रजाति अंदर पाई जाने वाली विविधता, इसमें एक प्रजाति के अंदर पाई जाने वाली विविधता, विभिन्न जातियों के मध्य विविधता तथा पारिस्थितिकी विविधता सम्मिलित हैं। जैव विविधता शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया, इस पर विवाद है। माना जाता है कि 1980 में ई ए नोर्स एवं आई ई मैकमेनस द्वारा जैविक विविधता शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया गया। जैव विविधता जैविक विविधता का संक्षिप्त रूप है। जैव विविधता शब्द का प्रयोग वाल्टर जी रोजेन द्वारा 1985 में किया गया। जैव विविधता के प्रकार। आनुवंशिक विविधता किसी समुदाय के एक ही प्रजाति के जीवों के जीन में होने वाला परिवर्तन आनुवंशिक विविधता है। उदाहरण खरगोश की विभिन्न नस्लें। प्रजातीय विविधता, इसका आशय किसी पारिस्थितिकी तंत्र के जीव जंतुओं के समुदायों की प्रजातियों में विविधता से है। उदाहरण किसी समुदाय की विभिन्न प्रजातियां। सामुदायिक या पारितंत्र विविधता एक समुदाय के जीव जंतुओं और वनस्पतियों एवं दूसरे समुदाय के जीव जंतुओं व वनस्पतियों के बीच पाई जाने वाली विविधता सामुदायिक विविधता या पारितंत्र विविधता कहलाती है। जैव विविधता का मापन, इसका आशय प्रजाति की संख्या और उसकी समृद्धि के आकलन से है। इस हेतु तीन विधियां प्रचलित है। अल्फा विविधता, यह किसी एक निश्चित क्षेत्र के समुदाय या पारितंत्र की जैव विविधता है। बीटा विविधता, इसके अंतर्गत पर्यावरणीय प्रवणता के साथ परिवर्तन के बीच प्रजातियों की विविधता की तुलना की जाती है। गामा विविधता, इसके द्वारा एक भौगोलिक क्षेत्र या आवासों की प्रजातियों की प्रचुरता का पता चलता है। जैव विविधता की प्रवणता, अक्षांशों में प्रायः उच्च अक्षांश से निम्न अक्षांश की ओर तथा पर्वतीय क्षेत्रों से ऊपर से नीचे की ओर आने पर प्रजातियों की संख्या में अंतर जैव विविधता की प्रवणता कहलाती है। उच्च अक्षांश से निम्न अक्षांश, ध्रुवों से भूमध्य रेखा की ओर पारिस्थितियां अनुकूल होने के कारण जैव विविधता में वृद्धि होती है। पर्वतीय क्षेत्रों में नीचे से ऊपर जाने पर एक किलोमीटर के अंतराल पर तापमान में 6.5 डिग्री सेंटीग्रेड की कमी होती है, जो जैव विविधता का बड़ा कारण है। जैव विविधता को खतरा। प्राकृतिक वास का विनाश जैव विविधता के ह्रास के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है। अन्य कारक कृषि क्षेत्रों का विस्तार, पशु पक्षियों का अवैध शिकार, विदेशी प्रजातियों का प्रवेश, प्रदूषण, जनसंख्या वृद्धि एवं गरीबी, प्राकृतिक कारण यथा बाढ़, भूकंप, जलवायु परिवर्तन इत्यादि। जैव विविधता ह्रास के निम्नलिखित कारण हैं: आवासों का विनाश, विदेशी प्रजातियों का प्रवेश, प्रदूषण, जनसंख्या वृद्धि एवं गरीबी, प्राकृतिक कारण एवं अन्य कारण। जैव विविधता हॉटस्पॉट। विश्व के कुछ क्षेत्रों में प्रजातियों की अत्यधिक विविधता पाई जाती है, जिसे हॉटस्पॉट क्षेत्र कहते हैं। हॉटस्पॉट की संकल्पना को पर्यावरणविद नॉर्मन मायर्स ने 1988 में विकसित किया। किसी स्थान को हॉटस्पॉट क्षेत्र घोषित करने हेतु मापदंड। इस क्षेत्र में कम से कम 0.5 परसेंट या 1500 से अधिक स्थानिक संवहनीय पौधों की प्रजातियां होनी चाहिए। इस क्षेत्र की प्राथमिक वनस्पतियों का कम से कम 70 प्रतिशत नष्ट हो चुका हो। विश्व में कुल 36 जैव विविधता हॉटस्पॉट क्षेत्र हैं। छत्तीसवें हॉटस्पॉट के रूप में North American coastal plain NACP को घोषित किया गया है। स्रोतः कंजर्वेशन इंटरनेशनल। उपयुक्त कारकों को सम्मिलित करते हुए विश्व के जिन हॉटस्पॉट क्षेत्रों में स्थानिक प्रजातियों की प्रचुरता पाई जाती है, वे अत्यधिक हॉटस्पॉट क्षेत्र कहलाते हैं। इनके विनाश का भी खतरा अधिक है। इस वर्ग में विश्व के आठ हॉटस्पॉट क्षेत्र को रखा जाता है।
मेडागास्कर, फिलीपींस, सुडालैंड, ब्राजील का अटलांटिक वन क्षेत्र, कैरिबियन, इंडो बर्मा, पश्चिमी घाट एवं श्रीलंका, तंजानिया, केन्या के तटीय वन एवं पूर्वी आर्क क्षेत्र। भारत के प्रमुख हॉटस्पॉट क्षेत्र। भारत के चार क्षेत्र विश्व के जैव विविधता बाहुल क्षेत्र में आते हैं। हिमालयी क्षेत्र, एक सींग वाला गैंडा, एशियाई जंगली भैंसा, सुनहरा लंगूर, हिमालय का ताहर, गंगा की डॉल्फिन, नमदफा उड़ने वाली गिलहरी। फिर है इंडो बर्मा क्षेत्र, बंदर, लंगूर, गिब्बन आदि कपियों का आवास क्षेत्र। इसके अंतर्गत उत्तर पूर्वी भारत का क्षेत्र Myanmar, Thailand, Vietnam, Laos, Cambodia एवं दक्षिणी चीन आता है। पश्चिमी घाट और श्रीलंका। दक्षिण पश्चिम भारत एवं श्रीलंका के दक्षिण पश्चिम के उच्च भूमि क्षेत्र तक फैला हुआ है। एशियाई हाथी, नीलगिरी ताहर, शेर पूंछ वाला बंदर, मकाक आदि कुछ विशेष प्रजातियां हैं। सुडालैंड क्षेत्र दक्षिण पूर्व एशिया में स्थित इंडो मलाया द्वीप समूह के पश्चिम भाग तक फैला है। भारत का निकोबार द्वीप समूह इसके अंतर्गत आता है। प्रवाल, व्हेल, समुद्री गाय, ड्यूगोंग आदि विशेष प्रजातियां हैं। होप स्पॉट। होप स्पॉट सागरों के ऐसे विशेष क्षेत्र हैं जो इनके स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण हैं। ये क्षेत्र जैव विविधता से समृद्ध होने के अलावा ऐतिहासिक, सांस्कृतिक तथा किसी समुदाय के लिए आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण हो सकते हैं। इस अवधारणा का प्रतिपादन 2009 में मिशन ब्लू के अंतर्गत डॉक्टर साल्विया अर्ल ने किया तथा इसे IUCN के साथ संयुक्त रूप से प्रस्तुत किया। भारत के दो क्षेत्र अंडमान और निकोबार द्वीप समूह तथा लक्षद्वीप को 2013 में इसके अंतर्गत नामित किया गया। लुप्त प्राय या संकटग्रस्त जीवों का संरक्षण। लुप्त हो रहे महत्वपूर्ण जीवों के संरक्षण हेतु भारत सरकार द्वारा निम्नलिखित प्रयास किए जा रहे हैं। प्रोजेक्ट टाइगर 1973 में भारत सरकार द्वारा बाघ, जो एक संकटग्रस्त प्रजाति है, इसके संरक्षण हेतु इसे शुरू किया गया था। इसी के अंतर्गत टाइगर रिजर्व की स्थापना की गई, जो फिलहाल इक्यावन है। प्रोजेक्ट एलिफेंट उन्नीस सौ बानवे में केंद्रीय सरकार द्वारा शुरू किया गया, जिसका उद्देश्य हथियारों के आवास संरक्षण द्वारा उनकी संख्या में वृद्धि करना था। हाथियों को उनके बृहद पर्यावास से जोड़ने वाला संकरा रास्ता हाथी गलियारा कहलाता है। देश में फिलहाल 101 एलिफेंट कॉरिडोर हैं। हाथियों की अवैध हत्या को रोकने हेतु दक्षिण एशिया में 2003 में साइट्स द्वारा माइक कार्यक्रम शुरू किया गया।
MOEF एवं WTI द्वारा 2011 में हाथी मेरे साथी अभियान शुरू किया गया। फिर है गंगा डॉल्फिन। इन्हें वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 की अनुसूची एक में रखा गया है। यह भारत, नेपाल, बांग्लादेश की गंगा, ब्रह्मपुत्र, मेघना आदि नदी तंत्र में पाई जाती है। ये मीठे जल की प्रजाति है। हंगुल परियोजना, इसे कश्मीर स्टैग भी कहते हैं, जो केवल कश्मीर के दचीगाम राष्ट्रीय उद्यान में ही पाए जाते हैं। इसे जम्मू और कश्मीर IUCN तथा WWF ने मिलकर 1970 में शुरू किया। मगरमच्छ संरक्षण परियोजना, मगरमच्छ संरक्षण हेतु 1975 में इसे बनाया गया। गैंडा परियोजना, इसे उन्नीस सौ सतासी में शुरू किया गया एवं 2005 में इंडियन राइनो विजन 2020 प्रारंभ किया। एक सींग वाले गैंडे सिर्फ भारत में ही पाए जाते हैं। सेव 2011 गिद्ध संरक्षण। लाल पांडा परियोजना 1996 पूर्वी हिमालय क्षेत्र के लाल पांडा संरक्षण हेतु। हिम तेंदुआ योजना 2009 हिमालयी राज्यों में तेंदुआ संरक्षण। पक्षी अभ्यारण्य देख लेते हैं हम लोग। घाना पक्षी विहार भरतपुर राजस्थान, रंगनथिट्टू पक्षी विहार मांड्या कर्नाटक, वेदा वेदाथंगल पक्षी विहार कांचीपुरम तमिलनाडु, नीलापट्टू पक्षी विहार नेल्लोर आंध्र प्रदेश, सुल्तानपुर पक्षी विहार गुरुग्राम हरियाणा, सलीम अली पक्षी विहार चोराओ मांडवी नदी के पास गोवा, कौंडिन्या पक्षी विहार चित्तूर आंध्र प्रदेश, चिल्का झील पक्षी विहार पुरी के पास ओडिशा, कुमारा काम पक्षी विहार या बेम्बनाद पक्षी विहार कोट्टायम केरल। नोट, सिक्किम में खेची ओपरल सिक्किम में खेची ओपलरी झील को लोगों द्वारा पवित्र माना जाता है, जिससे जलीय पौधों व जंतुओं को संरक्षण मिलता है। सामाजिक वानिकी कार्यक्रम भारत सरकार के राष्ट्रीय कृषि आयोग द्वारा 1976 में पहली बार सामाजिक वानिकी शब्द का प्रयोग किया गया। यह कार्यक्रम पेड़ लगाने को प्रोत्साहन देता है तथा इसका लक्ष्य वनारोपण को जन आंदोलन में परिणत करना तथा बेकार पड़ी भूमि को वृक्षारोपण के उपयोग में लाना है। संयुक्त वन प्रबंधन वनों के बेहतर और प्रभावी संरक्षण हेतु स्थानीय समुदायों और सरकारों के बीच सहयोग हेतु 1990 में इसे लाया गया। इसमें वनों संसाधनों के प्रबंधन में स्थानीय लोगों की भागीदारी सुनिश्चित की जाती है। इसके अंतर्गत वन विभाग और स्थानीय समुदाय मिलकर एक समिति का निर्माण करते हैं और लागत तथा लाभ को आपस में साझा करते हुए वन प्रबंधन और संरक्षण का कार्य करते हैं। वन संरक्षण आंदोलन नाम वर्ष, चिपको आंदोलन उन्नीस सौ तिहत्तर, गढ़वाल हिमालय उत्तराखंड में वनों व वृक्षों के संरक्षण हेतु सुंदरलाल बहुगुणा के नेतृत्व में। साइलेंट वैली आंदोलन उन्नीस सौ तिहत्तर, पलक्कड़ केरल के सदाबहार उष्णकटिबंधीय वनों के संरक्षण हेतु। विश्नोई आंदोलन 1731 राजस्थान में अमृता देवी विश्नोई द्वारा वृक्षों के संरक्षण हेतु। अप्पिको आंदोलन 1973 वनों के बचाने हेतु यह कर्नाटक का चिपको आंदोलन कहा जाता है। नर्मदा बचाओ आंदोलन उन्नीस सौ पचासी, नर्मदा नदी पर बहुउद्देशीय बांध परियोजना, सरदार सरोवर बांध गुजरात आदि का मेधा पाटेकर, बाबा आमटे एवं अरुंधति राय जैसे आंदोलनकारियों द्वारा विरोध। नवदान्या आंदोलन उन्नीस सौ सतासी, वंदना शिवा द्वारा जैविक खेती व जैव विविधता संरक्षण हेतु। भारत के जैव आरक्षित क्षेत्र देख लेते हैं। तो सबसे पहले नीलगिरी, ये तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल क्षेत्रफल की दृष्टि से घटते क्रम में है। भारत का प्रथम जैव मंडल आगार 1986 में स्थापित। पश्चिमी घाट में अवस्थित मालाबार वर्षावन, नीलगिरी में टोंडा, कोटा, कुरुम्बा, ऑडियन, चेट्टी, अलार जनजातियां पाई जाती हैं। फिर है नंदा देवी, ये है उत्तराखंड में। क्रोड़ क्षेत्र में नंदा देवी नेशनल पार्क 1991 में प्राकृतिक विश्व विरासत घोषित एवं फूलों की घाटी स्थित है। भूटिया जनजाति नंदा देवी में है। फिर है नोकरेक, मेघालय में है ये। सिमसंग, बूंगी, दारिंग आदि नदियों का उद्गम स्थल है। काफी हिस्सा इस हिस्सा इसका झूम खेती के अंतर्गत मृदा अपरदन एवं ऊपरी मृदा का क्षय। फिर है मानस, असम में है। यूनेस्को द्वारा 1985 में प्राकृतिक विश्व विरासत स्थल घोषित है। ब्रह्मपुत्र नदी की सबसे बड़ी सहायक मानस नदी यहाँ बहती है। फिर है सुंदरवन, पश्चिम बंगाल में है। गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा क्षेत्र है। विश्व का सबसे बड़ा मैंग्रोव क्षेत्र एवं एकमात्र मैंग्रोव रिजर्व जहाँ बाघ पाए जाते हैं। फिर है मन्नार की खाड़ी, ये है तमिलनाडु में। भारत का प्रथम समुद्री बायोस्फीयर रिजर्व है। मैंग्रोव लाल काला कोरल रीफ एवं समुद्री घास की बहुतायत है। समुद्री गाय यहाँ का प्रमुख जीव है। फिर है ग्रेट निकोबार, ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह दक्षिणतम द्वीप में है। सबसे ज़्यादा संकटग्रस्त प्रजाति मेगापोंडे का निवास है ये। सोमपेन जनजाति यहाँ पाई जाती है और ये भारत की प्राचीनतम जनजाति है। फिर है सिमलीपाल, ये है उड़ीसा में। खरिया, गोंड, भूमिजा जनजातियाँ पाई जाती हैं।
फिर है डिब्रू डिब्रू सैरवोवा असम में है, सबसे छोटा जैवमंडलीय आरक्षित क्षेत्र है। फिर है दिहांग दिबांग, ये अरुणाचल प्रदेश में है। फिर है पंचमढ़ी, ये मध्य प्रदेश में है, सतपुड़ा नेशनल पार्क यहीं अवस्थित है। फिर है कंचनजंगा, ये सिक्किम में है, कंचनजंगा चोटी स्थित है यहाँ पे। फिर है अगस्त्यमाला, ये तमिलनाडु और केरल में पड़ेगा। 2016 में विश्व जैवमंडल आगार का दर्जा मिला है। फिर है अचानकमार अमरकंटक, मध्य प्रदेश एवं छत्तीसगढ़। कच्छ गुजरात में है, सबसे बड़ा बायोस्फीयर रिजर्व है। फिर है शीत मरुस्थल हिमाचल प्रदेश, पिन घाटी राष्ट्रीय उद्यान अवस्थित है यहाँ पे। फिर है शेषाचलम, ये आंध्र प्रदेश में है। फिर है पन्ना, ये मध्य प्रदेश में है, सबसे नवीन 2011 में बना है। नोट, इन्हें यूनेस्को के मैन एंड बायोस्फीयर एमएबी कार्यक्रम के तहत जैवमंडल रिजर्व की विश्वतंत्र सूची में शामिल किया गया है। अब हम देखेंगे जलवायु परिवर्तन, क्लाइमेट चेंज। जलवायु किसी स्थान के लंबे समय की मौसमी घटनाओं का औसत होती है। मौसमी प्रतिरूप में लंबे समय के परिवर्तन को जलवायु परिवर्तन कहते हैं। जलवायु परिवर्तन सामान्यतः तापमान, वर्षा, हिम एवं पवन प्रतिरूप में आए एक बड़े परिवर्तन द्वारा मापा जाता है, जो कई वर्षों में होता है। जलवायु परिवर्तन के भयंकर दुष्परिणामों से बचने के लिए विश्व के सभी देशों में यह सहमति बनी है, वैश्विक तापमान को पूर्व औद्योगिक स्तर से दो डिग्री सेल्सियस से नीचे और तापमान की वृद्धि को 1.5 डिग्री सेल्सियस तक सीमित रखा जाए। जलवायु परिवर्तन को प्रभावित करने वाले कारक। जलवायु परिवर्तन को प्रभावित करने वाले कारकों को दो भागों में बांटा गया है। प्राकृतिक कारक, सौर विकिरण में विभिन्नता, सौर कलंक चक्र, ज्वालामुखी उद्भेदन, पृथ्वी की कक्षा में परिवर्तन, वायुमंडलीय गैसीय संयोजन में परिवर्तन, महाद्वीपीय विस्थापन इसके अंतर्गत आते हैं। मानव जनित कारक, संसाधनों का दुरुपयोग, नगरीकरण एवं तीव्र औद्योगिकरण, जीवाश्म ईंधन का प्रयोग, भूमि उपयोग में बड़े पैमानों पर बदलाव, जल वाष्प, CO2 तथा अन्य ग्रीन हाउस गैसों CH4, N2O, CFC में वृद्धि, समताप मंडल में ओजोन का ह्रास, तापमान में वृद्धि आदि इसके अंतर्गत आते हैं। जलवायु परिवर्तन का प्रभाव। जलवायु परिवर्तन प्राणी जगत एवं पारिस्थितिकी तंत्र को काफी समय से प्रभावित कर रहा है। इसके प्रभावों में प्रमुख है उष्णकटिबंधीय बीमारियों यथा मलेरिया, डेंगू आदि में वृद्धि, कृषि एवं खाद्य सुरक्षा पर प्रभाव, पारितंत्र एवं जैव विविधता पर प्रभाव, जल संकट एवं असुरक्षा, ग्लेशियर का पिघलना, समुद्री जलस्तर में वृद्धि, वायुमंडलीय एवं समुद्री तापमान में वृद्धि, भूमि संसाधन पर प्रभाव, चरम मौसमी घटनाएँ।
हरित गृह प्रभाव वह प्रक्रिया जिसमें ग्रीन हाउस गैसें सूर्य से आने वाले लघु विकिरणों को तो पृथ्वी पर आने देती हैं, परंतु पृथ्वी से वापस लौटने वाले दीर्घ विकिरणों को अवशोषित कर पृथ्वी की सतह पर ऊष्मा को बनाए रखती है। वैश्विक तापन सामान्यतः मानव क्रियाओं द्वारा उत्सर्जित हरित गृह गैसों में वृद्धि के परिणामतः उत्पन्न ताप वृद्धि को वैश्विक तापन कहते हैं। इसके कारण ग्लेशियर का पिघलना, समुद्र तल में वृद्धि, वर्षा के प्रारूप में परिवर्तन, प्रवाल विरंजन, मरुस्थलीकरण, जैव विविधता में ह्रास आदि की घटनाएं हो सकती हैं। इसका सर्वप्रमुख कारण CO2 की वृद्धि है। ग्रीन हाउस गैसें। हरित गृह गैसों से तात्पर्य प्राकृतिक एवं मानव जनित उन गैसों से है जो अवरक्त विकिरणों को अवशोषित करके उन्हें पुनः वातावरण में छोड़ती हैं। ये निम्न हैं। जल वाष्प ग्रीन हाउस गैसों के प्रभाव में वृद्धि करने वाला सबसे प्रभावी कारक है। यह पार्थिव विकिरण को अवशोषित कर CO2 की भांति हरित गृह प्रभाव उत्पन्न करता है। कार्बन डाइऑक्साइड मानव जनित कारकों में भूमंडलीय तापन हेतु सर्वाधिक प्रभावित प्रभावी गैस, प्रति व्यक्ति सर्वाधिक CO2 उत्सर्जित करने वाला राष्ट्र यूएसए है। मीथेन यह वायुमंडल में लघुत्तम समय तक ठहरने वाली गैस है। अवरक्त किरणों पार्थिव विकिरण के अवशोषण में CO2 की अपेक्षा 30 गुना ज़्यादा सक्षम है। यह आर्द्र भूमि, बाढ़ग्रस्त धान के खेत, कक्ष क्षेत्र, दीमक तथा गाय, भेड़ आदि जानवरों की जुगाली से उत्सर्जित होती है। नाइट्रस ऑक्साइड वैश्विक तापन हेतु अन्य जीएचजी की तुलना में सबसे कम जिम्मेदार। फ्लूरिनेटेड गैस सीएफसी के प्रतिस्थापक के रूप में आई ये गैस सबसे प्रबल एवं दीर्घजीवी प्रकार की जीएचजी है। उदाहरण HFCS, PFCS, SF6। Ozone परत क्षरण। ओजोन परत समताप मंडल स्ट्रेटोस्फीयर में मुख्यतः 15 से 30 किलोमीटर की ऊंचाई में अवस्थित है, जो सूर्य से आने वाली हानिकारक पराबैंगनी अल्ट्रावायलेट किरणों को अवशोषित कर जीव समुदाय विशेषकर मानवों को त्वचा कैंसर व अन्य गंभीर बीमारियों से बचाती है। किंतु ओजोन परत का दिनों दिन क्षरण होता जा रहा है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन ओजोन परत के क्षरण के लिए प्रमुख उत्तरदायी गैस है। इसका प्रयोग रेफ्रिजरेटर, एयर कंडीशनर, स्प्रे आदि में होता है। इसके अलावा carbon tetrachloride, methyl bromide, methyl chloroform, halons आदि रसायन भी ओजोन परत के क्षरण हेतु जिम्मेदार हैं। उन्नीस सौ सत्तासी में निर्मित तथा 1989 से प्रभावित मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ओजोन परत संरक्षण से संबंधित है। विश्व ओजोन संरक्षण दिवस 16 सितंबर को मनाया जाता है। समताप मंडल के अतिरिक्त वायुमंडल के निचले स्तर अर्थात क्षोभ मंडल में भी ओजोन पाई जाती है। समताप मंडल की ओजोन अच्छी कहलाती है, जबकि क्षोभ मंडल की ओजोन बुरी कहलाती है, क्योंकि यह वायु को प्रदूषित करती है एवं स्मॉग का निर्माण करती है, जो श्वसन के लिए हानिकारक होता है। अंटार्कटिका के ऊपर सर्वाधिक ओजोन क्षरण के तीन कारण हैं। ध्रुवीय समताप मंडलीय बादल पीएससीएस, ध्रुवीय भंवर पोलर वॉर्टेक्स, सक्रिय क्लोरीन का प्रभाव। ओजोन छिद्र तकनीकी रूप से कोई छिद्र नहीं है जहां पर ओजोन गैस उपस्थित रहती हो, बल्कि यह अंटार्कटिका के ऊपर समताप मंडल में ओजोन अपघटित क्षेत्र है, जो जो दक्षिणी गोलार्ध में बसंत ऋतु अगस्त अक्टूबर के शुरू होने पर घटित होती है। वायुमंडल में ओजोन का सांद्रण करीब 300 डॉब्सन यूनिट है। कोई क्षेत्र जहां का सांद्रण 220 डॉब्सन यूनिट से नीचे गिर जाता है, वह ओजोन छिद्र का भाग माना जाता है। भारत ने ओजोन परत के संरक्षण हेतु 1991 में वियना कन्वेंशन पर तथा ओजोन क्षयकारी पदार्थों के संबंध में 1992 में मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए। अम्लीकरण, अम्ल वर्षा, एसिड रेन। वायुमंडल में उत्सर्जित सल्फर एवं नाइट्रोजन के ऑक्साइड वायुमंडलीय नमी के साथ मिलकर सल्फ्यूरिक एवं नाइट्रिक अम्ल का निर्माण करते हैं। यह अम्ल जब वर्षा के साथ मिलकर धरातल पर पहुंचता है तो उसे अम्ल वर्षा कहते हैं। सल्फर के स्रोत सागर, ज्वालामुखी उद्गार, कार्बनिक पदार्थों का अपघटन, कोयला, पेट्रोलियम का जलना, धातु शोधन, कच्चे तेल का परिशोधन। नाइट्रोजन के स्रोत आकाशीय विद्युत, ज्वालामुखी उद्गार, जैविक गतिविधियां, वनाग्नि, जीवाश्म ईंधन का दहन। सागरीय अम्लीकरण। मानव द्वारा उत्सर्जित करीब आधे कार्बन डाइऑक्साइड को समय के साथ महासागरों द्वारा अवशोषित किया जा चुका है, जिससे समुद्र के जल रसायन में परिवर्तन हो रहा है। यह परिवर्तन समुद्री पीएच मान में कमी, अम्लीयता में वृद्धि के द्वारा प्रदर्शित हो रहा है। यही सागरीय अम्लीकरण कहलाता है। यह समुद्री जीवन एवं चक्र, खासकर जो खाद्य जाल के निचले स्तर पर स्थित है, उन्हें प्रभावित कर रहा है। शेल बनाने वाले जीव यथा कोरल, लॉबस्टर, श्रिम्प आदि पर नकारात्मक प्रभाव पड़ रहा है एवं प्रवाल विरंजन की घटना को बड़े पैमाने पर देखा जा रहा है। भारत भारत एवं जलवायु परिवर्तन।
भारत ने आर्थिक एवं पर्यावरणीय लक्ष्यों को एक साथ हासिल करने हेतु सतत विकास का मार्ग अपनाया है, ताकि लोगों की एक बड़ी आबादी के जीवन स्तर में सुधार एवं जलवायु परिवर्तन के प्रभावों के प्रति उनकी असुरक्षा की भावना को कम किया जा सके। इसी सिद्धांत से प्रेरित होकर भारत के प्रधानमंत्री ने 2008 में जलवायु परिवर्तन के लिए राष्ट्रीय कार्य योजना प्रारंभ की। इसके अंतर्गत आठ राष्ट्रीय मिशन हैं। राष्ट्रीय सौर मिशन, इसके तहत जवाहरलाल नेहरू राष्ट्रीय सौर मिशन जनवरी 2010 में शुरू किया गया, जिसका उद्देश्य 2022 तक दो बीस हज़ार मेगावाट, जिसे बढ़ाकर अब एक लाख मेगावाट कर दिया गया है, सौर ऊर्जा का सृजन करना है। दूसरा है राष्ट्रीय संवर्धित ऊर्जा दक्षता मिशन, 24 अगस्त 2009 को प्रधानमंत्री परिषद द्वारा मंजूरी प्राप्त हुई। फिर है राष्ट्रीय सतत पर्यावास मिशन, भवनों में ऊर्जा बचत सुधारों, ठोस अपशिष्टों के प्रबंधन और सुनिश्चित रूप से सार्वजनिक परिवहन को अपनाकर पर्यावास को सतत बनाना इसका लक्ष्य है। फिर है राष्ट्रीय जल मिशन, 6 अप्रैल 2011 को मंजूरी प्राप्त हुई। राष्ट्रीय जल नीति के उपबंधों का पालन करते हुए जल उपयोग बचत को 20 प्रतिशत तक बढ़ाना इसका लक्ष्य है। फिर है हिमालयी परितंत्र को टिकाऊ बनाने हेतु राष्ट्रीय मिशन, 28 फरवरी 2014 को मंजूरी प्राप्त हुई। हिमालय के हिमनदों और पर्वतीय परितंत्र को बनाए रखने हेतु इसे लाया गया। फिर है राष्ट्रीय हरित भारत मिशन, इसके तहत कार्बन सिंक सहित पारितंत्र सेवाओं को बढ़ावा देना शामिल है। 20 फरवरी 2014 को राष्ट्रीय ग्रीन इंडिया मिशन को मंजूरी मिली, जिसका उद्देश्य अगले 10 वर्षों में वन वृक्ष क्षेत्रों में 5 मिलियन हेक्टेयर वृद्धि करना है। फिर है राष्ट्रीय सतत कृषि मिशन, इसे कृषि को प्रत्याशित जलवायु परिवर्तन के प्रति अनुकूल बनाने हेतु वर्ष 2008 में शुरू किया गया। फिर है राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन कार्यनीतिक ज्ञान मिशन, अनुसंधान और प्रौद्योगिकी विकास तंत्रों के माध्यम से वैश्विक समुदाय को सूचीबद्ध करने एवं जलवायु परिवर्तन की चुनौतियों से निपटने हेतु इसकी परिकल्पना की गई। भारत का आईएनडीसी प्लान, भारत ने घरेलू मोर्चे पर जलवायु परिवर्तन के विरुद्ध अपनी प्रतिबद्धता के संदर्भ में 2030 तक 2005 के स्तर की तुलना में सकल घरेलू उत्पाद की उत्सर्जन गहनता 33 से 35 प्रतिशत तक कम करके एवं 2030 तक गैर जीवाश्म ईंधन आधारित ऊर्जा संसाधनों से 4 प्रतिशत संचयी विद्युत संस्थापित क्षमता हासिल करने का लक्ष्य तय किया है। सतत विकास। सतत विकास ऐसा विकास है जो आने वाली पीढ़ियों के हितों समझौते किए बिना वर्तमान पीढ़ी की आवश्यकताओं को पूरा करता है। सतत विकास की संकल्पना का वास्तविक विकास उन्नीस सौ सतासी में हमारा साझा भविष्य नामक रिपोर्ट, जिसे the ब्रंटलैंड रिपोर्ट के नाम से भी जाना जाता है, के आने के बाद हुआ एवं तभी से इस शब्द का व्यापक रूप से प्रयोग किया जाने लगा। संयुक्त राष्ट्र द्वारा गठित आयोग ने विकास के लिए परिवर्तन हेतु वैश्विक प्रारूप का प्रस्ताव पेश किया। ब्रंटलैंड रिपोर्ट ने हमारे रहन सहन एवं शासन में पुनर्विचार की आवश्यकता पर जोर दिया। मानवता के लक्ष्यों एवं आकांक्षाओं को प्राप्त करने के लिए पुरानी समस्याओं पर नए तरीके से विचार करने तथा अंतर्राष्ट्रीय सहयोग एवं समन्वय पर बल दिया। इस आयोग का औपचारिक नाम पर्यावरण एवं विकास पर विश्व आयोग था। इसने मानव पर्यावरण एवं प्राकृतिक संसाधनों के क्षय या खराब होती स्थिति तथा सामाजिक आर्थिक विकास के लिए उस क्षय के परिणाम की ओर ध्यान आकृष्ट किया था। आयोग की स्थापना करते समय संयुक्त राष्ट्र महासभा ने विशिष्ट रूप से दो विचारों को विशेष महत्व दिया। पर्यावरण, अर्थव्यवस्था तथा लोगों की भलाई अत्यधिक अंतर संबंधित है। सतत विकास के लिए वैश्विक स्तर पर सहयोग आवश्यक है। सतत विकास के उद्देश्य, सतत विकास के अर्थ और अवधारणा से इतना स्पष्ट हो ही गया कि सतत विकास मानव के अस्तित्व की बुनियादी शर्त है। मानव पृथ्वी पर तभी तक है जब तक अन्य पशु पक्षी और पेड़ पौधे। सच तो यह है कि स्वतंत्र रूप से हमारा पृथ्वी पर कोई अस्तित्व नहीं है, इसलिए हम सतत विकास के माध्यम से निम्नलिखित उद्देश्यों की पूर्ति करनी चाहिए। गरीबी निवारण एवं सतत आजीविका, पर्यावरण अनुकूल मानवीय गतिविधियाँ, ऊर्जा दक्षता, प्राकृतिक और मानव निर्मित संसाधनों का संरक्षण, उत्पादन अवसरों का विकास, नवीकरणीय संसाधनों का पर निर्भरता। सतत विकास हेतु भारत के प्रयास। भारत में सतत विकास को बढ़ावा देने के लिए कई नीतियों और कार्यक्रम बनाए गए हैं। आठ राष्ट्रीय अभियान ऐसे हैं जो अपनी प्रकृति में बहुआयामी और दीर्घावधिक हैं और सतत विकास की दृष्टि से महत्व है, महत्वपूर्ण है। राष्ट्रीय सौर मिशन, ऊर्जा दक्षता को बढ़ाने के लिए राष्ट्रीय मिशन, सतत अधिवास पर राष्ट्रीय अभियान, राष्ट्रीय जल अभियान, हिमालय परितंत्र को बनाए रखने के लिए राष्ट्रीय अभियान, फिर है हरित भारत के लिए राष्ट्रीय अभियान, संपोषणी कृषि के लिए राष्ट्रीय अभियान, जलवायु परिवर्तन संबंधी रणनीतिक ज्ञान के लिए राष्ट्रीय अभियान। सतत विकास लक्ष्य 2015 के पश्चात विकास एजेंडा अंगीकृत करने के लिए न्यूयॉर्क में सितंबर 2015 में संयुक्त राष्ट्र महासभा की उच्च स्तरीय बैठक के तौर पर सत्तरवां राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया। नए एजेंडा के निर्णायक दस्तावेज और औपचारिक तौर पर अंगीकृत करने के लिए संयुक्त राष्ट्र के इस सतत विकास शिखर सम्मेलन में दुनिया भर से 150 से अधिक देशों के राष्ट्राध्यक्षों ने हिस्सा लिया।
S D G S D G दो हज़ार तीस अब सहस्त्राब्दी विकास लक्ष्य का स्थान सतत विकास लक्ष्य लेंगे, यानी एम डी जी का स्थान एस डी जी ले लेगा। तो अगली क्लास में हम पर्यावरण से संबंधित विभिन्न जो राष्ट्रीय संगठन है वहाँ से शुरू करेंगे। ये वीडियो बहुत लंबी हो गई है तो इसको आप लोग पूरा पढ़ लीजिएगा। इसमें समझाने के लिए कुछ भी नहीं था, इसलिए मैंने इसको पूरा वैसे ही पढ़ दिया, जहाँ बताना था वहाँ बता दिया। तो इसको देख लीजिएगा, इसमें से बहुत सारे प्रश्न आपके नेट में ज़रूर बनेंगे। अब इसका हम पार्ट थ्री लेके आएंगे, ये पार्ट दो हो गया। वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी इसलिए इसको हम यहीं पे ख़त्म कर रहे हैं। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।